नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूं क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। दोस्तों आज एक और वीडियो लेके आया हूं जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने MS word का डॉक्यूमेंट अपना टाइप किया है, ठीक है, या आप कोई प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना रहे हैं और आप पेज नंबर किसी पर्टिकुलर स्पेसिफिक पेज से ही इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप कैसे करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाई है और हमने यहाँ पे पेज नंबर इंसर्ट किया है अपना पेज नंबर फोर से। मतलब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास पेज है और ये पेज नंबर फोर है जहाँ पे पेज नंबर वन लिखा आ रहा है और उसके नीचे वाले पेजेस के आगे कंटिन्यूएशन नंबर लिखे आ रहे हैं और जो ऊपर वाले पेजेस है इसमें कोई पेज नंबर नहीं है। तो ये आप कैसे करेंगे MS word में और इसका क्या सोल्यूशन है आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बताने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं ये वीडियो। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने वर्ड का डॉक्यूमेंट टाइप कर लिया है और अगर आपने किसी वर्ड के डॉक्यूमेंट में पेज नंबर इंसर्ट करना है तो हम क्या करते हैं, हमें जाना होता है यहाँ पे इंसर्ट टैब में, मतलब होम के साथ ही देखिए इंसर्ट टैब है, हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिले पेज नंबर का और यहाँ से आपने जहाँ पे भी पेज नंबर इंसर्ट करना है, जैसे कि हम पेज के बॉटम में पेज नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं तो हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लेना बॉटम ऑफ the page और जिस पोजीशन पे भी आप पेज नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों इस स्टेप से क्या होगा कि आप हर पेज पे पेज नंबर इंसर्ट करेंगे, मतलब जो आपका फर्स्ट पेज है, जो फ्रंट पेज है, इसमें भी आपका पेज नंबर इंसर्ट हो रहा है और कंटिन्यूएशन में हर पेज पे आपका पेज नंबर यहाँ पे इंसर्ट हो रहा है। लेकिन अब हम चाहते हैं कि जो पेज नंबर इंसर्ट हो वो इस पेज से हो और जो फर्स्ट फोर पेजेस है वो ब्लैंक रहे, मतलब वहाँ पे पेज नंबर इंसर्ट ना हो। तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ तरीका। अब आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे जैसे हमने पेज नंबर इंसर्ट किया तो आपका हेडर एंड फुटर का टैब भी एक्टिवेट हो गया, जहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे जिससे कि आप पेज नंबर को फॉर्मेट कर सकते हैं। वैसे मैंने ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, अगर आप पूरा हेडर एंड फुटर का टैब समझना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि पेज नंबर में फॉर्मेटिंग कैसे करनी है तो वो वाली वीडियो देख सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। साथ ही मैं आई आइकन पर क्लिक करके भी वो वीडियो आप देख सकते हैं। फिलहाल मैं क्या करता हूँ, ये वाले पेज नंबर यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ। तो रिमूव करने के लिए मैं यहाँ पे गया हेडर एंड फुटर टैब में और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको पेज नंबर का, आपने इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिमूव पेज नंबर का, आपने इस पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं पेज नंबर यहाँ से आपके रिमूव हो गए हैं। अब आप चाहते हैं कि जो पेज नंबर है वो डिक्लेरेशन के बाद शुरू हो, मतलब जो डिक्लेरेशन का पेज है वो हमारा फोर्थ पेज है और अब हम चाहते हैं कि पेज नंबर आपका फिफ्थ पेज से शुरू हो। तो उसके लिए आपने क्या करना है, जहाँ से भी आप पेज नंबर शुरू करना चाहते हैं उसके प्रीवियस पेज पे आपने क्लिक करना है। ठीक है, हमने बिल्कुल देखिए एंड में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब आपने यहाँ पे जाना है होम टैब में।
होम टैब में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा शो एंड हाइड का, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट स्पेसेस मिल जाएंगे कि आपने कहाँ का एंटर प्रेस किया है और कहाँ का आपने पेज ब्रेक का यूज़ किया है। अब आपने क्या करना है, इस पेज पे क्लिक करना है, मतलब जो हमारा डिक्लेरेशन का पेज है आपने इस पर क्लिक करना है बिल्कुल एंड में। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पेज ब्रेक ऑलरेडी इंसर्टेड है, लेकिन इस बार हमने यूज़ करना है सेक्शन ब्रेक का, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो ऊपर वाले पेजेस है उसका अलग सेक्शन बन जाए और नीचे वाले पेजेस का अलग सेक्शन बन जाए। तो उसकी मदद से ही हम पेज नंबर इंसर्ट कर पाएंगे अलग अलग तरीके से। तो हमने क्या किया, बिल्कुल एंड में क्लिक किया। अब आपने यहाँ पे जाना है लेआउट के टैब में। लेआउट के टैब में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ब्रेक का, आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा सेक्शन ब्रेक का। तो सिंपली आपने सेक्शन ब्रेक का जो फर्स्ट ऑप्शन है नेक्स्ट पेज का, आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे सेक्शन ब्रेक इंसर्ट हो गया है और यहाँ पे देखिए नीचे पेज ब्रेक भी इंसर्टेड है। अब देखिए सेक्शन ब्रेक सिमिलर होता है पेज ब्रेक के, बस ये फ़र्क होता है कि सेक्शन ब्रेक में क्या होगा कि जो आपका एक सेक्शन बन जाएगा जहाँ पे आप डिफरेंटली उस सेक्शन में काम कर सकते हैं, लेकिन पेज ब्रेक में ऐसा नहीं होता। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेक्शन ब्रेक भी इंसर्ट हो गया है और पेज ब्रेक हमारा ऑलरेडी इंसर्टेड था तो वो भी यहाँ पे इंसर्टेड है। तो अब हम क्या करते हैं, इस पेज ब्रेक को डिलीट कर देते हैं। तो जस्ट हमने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे डिलीट बटन प्रेस किया तो आपका यहाँ पे डिलीट हो गया है। अब हम वापस जाते हैं होम टैब में और यहाँ से जो शो एंड हाइड का इसको डीएक्टिवेट कर देते हैं। अब आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पे नॉर्मल पोजीशन में आ गया है। अब आपने इंसर्ट करना है पेज नंबर इस पेज से, मतलब जो पेज नंबर फिफ्थ है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस पेज के ऊपर जो नीचे जो फुटर का सेक्शन होता है इस पर डबल क्लिक करते हैं। तो जैसे डबल क्लिक करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे आ जाएगा फुटर सेक्शन नंबर टू और यहाँ पे लिखा रहा है सेम एज प्रीवियस, ठीक है। और जैसे मैं ऊपर स्क्रॉल करूंगा तो देखेंगे आप यहाँ पे सेक्शन नंबर वन आ गया, मतलब ये वाला सेक्शन टू है और जो ऊपर वाला जो डिक्लेरेशन के ऊपर ऊपर वाले पेजेस है ये सारे आपके सेक्शन नंबर वन है। अब आपने एक चीज़ करनी है कि जो आपका फुटर है, ठीक है, आ, मतलब फिफ्थ पेज का सेक्शन नंबर टू, यहाँ पे लिखा है सेम एज प्रीवियस। अब आपने इसको हटाना है, क्योंकि अगर आप इसको हटाएंगे नहीं तो आप पेज नंबर अलग से इंसर्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये वाला पेज अभी लिंक हुआ हुआ है इस पेज के साथ। तो सिंपली आपने क्या करना है, इस सेम एज प्रीवियस पे क्लिक करना है, मतलब जो हमारा सेक्शन नंबर टू है इस पर क्लिक करना है और जो आपका हेडर एंड फुटर का टैब है यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा लिंक टू प्रीवियस, इस पे फिर से क्लिक कर देना है। अब आपका यहाँ पे सेम एज प्रीवियस हट चुका है सेक्शन नंबर टू से, और जो सेक्शन नंबर वन है वहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे सेम एज प्रीवियस नहीं है। अगर कहीं पे भी आपका सेम एज प्रीवियस लिखा आ रहा है सेक्शन वन में भी, तो आपने उसको भी अनचेक कर देना है, जैसे कि हमने सेक्शन नंबर टू में किया था। अब आपने क्या करना है, सिंपली जो सेक्शन नंबर टू है यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जाना है पेज नंबर में और यहाँ पे ऑप्शन क्लिक करना है फॉर्मेट पेज नंबर। तो जैसे फॉर्मेट पेज नंबर पे क्लिक करेंगे यहाँ से नंबर फॉर्मेट आपने सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट एट पे क्लिक करना है। और स्टार्ट एट पे हम चाहते हैं कि ये यहाँ से पेज नंबर वन से शुरू हो, तो हमने यहाँ पे वन कर दिया और प्रेस कर लिया ओके। लेकिन अभी भी आप देखेंगे यहाँ पे पेज नंबर इंसर्ट नहीं हुआ। तो इसके लिए आपने अगेन यहाँ पे पेज नंबर में जाना है और जाना है बॉटम ऑफ द पेज, क्योंकि आप पेज के बॉटम पे ही इंसर्ट करना चाहते हैं।
और उसके बाद यहाँ से पेज नंबर का यहाँ पे सिलेक्शन कर लेनी है। लेट से हम यहाँ पे ये वाला पेज नंबर इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे लिखा आ गया है वन। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो आप देखेंगे यहाँ पे वन और नेक्स्ट पेज में आपका लिखा आ गया है टू। और मैं अगर आपको पिछले पेजेस दिखाऊं, ठीक है, जो आपके फर्स्ट फोर पेजेस थे डिक्लेरेशन के, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कोई भी पेज नंबर नहीं आ रहा है। इसी ढंग से दोस्तों आप अलग अलग सेक्शन डिवाइड करके अपना पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं। और आपको दिखाने के लिए अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे दूसरा फॉर्मेट आ जाए पेज नंबर का, मतलब रोमन फॉर्मेट, तो वो भी आप कर सकते हैं फर्स्ट फोर पेजेस में, क्योंकि ये अलग सेक्शन बना हुआ है, मतलब ये सेक्शन नंबर वन है। तो इसके लिए आपने क्या करना है, फर्स्ट पेज के बिल्कुल देखिए एंड में क्लिक करना है, तो आप देख सकते हैं सेक्शन नंबर वन है। और उसके बाद आपने यहाँ पे हेडर एंड फुटर में ही पेज नंबर में जाना है, ठीक है, और उसके बाद आपने फॉर्मेट पेज नंबर पे जाना है और आपने यहाँ से जो भी नंबर फॉर्मेट आप सिलेक्ट करना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लेट से हमने यहाँ पे रोमन फॉर्मेट सेलेक्ट करना है तो हमने यहाँ पे रोमन फॉर्मेट सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद स्टार्ट है तो हम चाहते हैं कि ये रोमन फॉर्मेट वन से शुरू हो और प्रेस कर लेना ओके। और उसके बाद आपने अगेन यहाँ पे जाना है पेज नंबर में। पेज नंबर में जाने के बाद आपने यहाँ पे जाना है बॉटम ऑफ the page में और आप चाहते हैं कि ये रोमन नंबर ऐसे इंसर्ट हो तो आपने इस पर क्लिक कर लेना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे रोमन नंबर आपके इंसर्ट हो गए फर्स्ट फोर पेजेस में, मतलब फर्स्ट ये देखिए रोमन नंबर, ये आपका आ गया सेकंड, देन आ गया आपका थर्ड और देन आ गया आपका फोर्थ। और इसके बाद आपके यहाँ पे न्यूमेरिक डिजिट शुरू हो गए हैं, मतलब वन टू थ्री एंड फोर। तो इस ढंग से आप दोस्तों अपने प्रोजेक्ट रिपोर्ट में और जो आप बना रहे हैं यहाँ पे पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं कस्टमाइज फॉर्म में। तो I hope friends आपको पता लगे पेज नंबर के बारे में। अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना और एक लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही में हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Until and good bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।